ये तो सब लोग जानते होंगे कि रतन टाटा ने अपने अपमान का बदला जैगवार लेंड रोवर कमपनी को टेक ओवर करके लिया था लेकिन आप लोग सोच रहे होंगे कि स्कोडा के वीडियो में रतन टाटा की बात क्यों हो रही है क्योंकि Skoda के मालिक Veklau Clement की भी कुछ ऐसी ही कहानी है इस वीडियो में हम Skoda की हिस्ट्री के साथ Skoda Superb की हिस्ट्री के बारे में भी जानेंगे सूपब का एंजिन और ट्रांस्मिशन क्या Skoda खुद बनाती है? क्या Skoda की ये पहली सूपब है? ऐसे सवालों के जवाब आपको मिलेंगे इस वीडियो में तो चलिए फटा-फट से बिल्कुल समय बरबात की बेना जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं वेकलाव क्लेमेंट एक जमाने में किताबे बेचा करते थे ट्रांसपोर्टेशन के लिए उन्होंने जर्मन कमपनी की एक स्पीडल नियूमन की बाइसिकल खरी दी बाइसिकल रिपेर करने की जरुवत पढ़ने पड़ उन्होंने कमपनी को लेटर लिखा ये लेटर जैक लेंग्वेज में था क्योंकि क्लेमेंट चेक रिपबलिक के रहवासी थे जर्मन मेनुफेक्चरर ने उनको रिपलाई किया कि अगर तुम चाहते हो कि तुमारा प्रोब्लेम सॉल्ट किया जाए तो तुमें जर्मन लेंग्वेज में लेटर लिखना होगा वेकलाव क्लेमेंट को ऐसा रिपलाई आएगा ऐसी आशा नहीं थी और ये रिपलाई उनको उनके देश और उनके आत्मसंबान को ठेस पहुचाने वाला लगा तब उन्होंने अपने भाई लॉरिन के साथ मिलकर बाइसिकल रिपेर शॉप खुलने को सोचा ताकि और किसी को ये दिकत का सामना ना करना पड़े और फिर 1895 में लॉरिन और क्लेमेंट कमपनी ने स्लाविया नाम की एक बाइसिकल को लॉँच किया और ये बाइसिकल बहुत ही फेमस हुई बाद में 1898 में फर्स्ट मोटर साइकल और 1905 में फर्स्ट कार को लॉँच किया 1925 में लॉरिन और क्लेमेंट का स्कोडा के साथ मरजर हो गया स्कोडा बेजिकली एक हेवी आम्स मैनुफेक्चरर कमपनी थी जो आम्स के साथ साथ लोकोमोटिव्स और शिप्स भी बनाती थी 1991 में स्कोडा का वॉक्सवेकन ग्रूप के साथ मरजर हो गया और आज वॉक्सवेकन ग्रूप में 12 से भी ज्यादा सबसीडरी सामिल है जिसमें ओडी, सियर्ट, स्कोडा, बेंटली, बुगाटी जैसी कई सारी बड़ी बड़ी ब्रांट्स हैं जो आपको अभी स्क्रीन पर नजर आ रही होगी लॉरिन एन क्लेमेंट से लेकर स्कोडा तक के सफर में इस कमपनी के कई सारे लोगो बदल चुके हैं जिसकी एक जलक अभी आपको दिखाई दे रही होगी स्कोडा का लोगो विंग्ड एरो के नाम से भी फेमस है विंग्ड एरो लोगो को पहली बार 1926 में यूज किया गया था जिसमें एरो स्पीड को, त्री फेजर विंग्स, प्रोग्रेस एन फ्रीडम को, आई प्रिसिजन को और सर्कल यूनिटी को रिप्रेजेंट करता है वैसे तो स्कोडा की हिस्ट्री काफी लंबी है लेकिन हमने इसे शॉर्ट में बताने की कोशिज की है क्योंकि अब हम सुपोब की कहानी को सुनाने जा रहे हैं सबसे पहली स्कोडा सुपोब को 1934 में लॉंच किया गया था स्कोडा सुपोब के फर्स जनरेशन मोडल का सफर 1934 से लेकर 1949 तक चला फर्स्ट कोडा सुपोब के मोडल में 4 seat and 6 seat का option अवेलेबल था स्कोडा सुपोब का 2nd generation Worldwide 2001 में लॉंच किया गया और अभी भी मार्केट में अवेलेबल है इंडिया में सबसे पहली स्कोडा सुपोब 2004 में लॉंच की गई थी वक्त के साथ साथ जैसे टेकनोलोजी इंप्रू होती गई तैसे कार में भी वो इंप्रूमेंट जरूरी होते हैं इसलिए 2015 में स्कोडा सुपोब को रीडेवलप किया गया 2020 में स्कोडा सुपोब का फेस्ट लिफ परजन इंडिया में लॉंच किया गया जिसके कुछ समय बाद ही 2021 के स्टार्ट में माइल्ड अप्डेट के साथ साथ स्कोडा सुपोब को फिर से मार्केट में लॉंच किया गया स्कोडा सुपोब अपने फर्स जनरेशन से लेकर 2021 के जनरेशन में भी हाइस्ट पेस, हाइस्ट कमफर्ट, टॉप क्वालिटी और अनबिटेबल रिलाइबिलिटी की लेगेसी को बरकरार रखता है स्कोडा सुपोब को यूके का प्रसिद लग्सरी कार अप दे यर एवर्ट भी मिला है स्कोडा सुपोब को एस्टेट का अप दे यर का एवर्ट भी कंटिन्यूसली त्री टाइमस इन रो 2019, 2020 और 2021 के लिए मिला है एस्टेट कार अप दे यर का एवर्ट, टॉप क्लास क्वालिटी, सुपोब वेल्यू पर मनी और लो रणिंग कोस्ट के लिए दिया जाता है इंडिया में स्कोडा सुपोब का प्रोडक्शन स्कोडा के औरंगाबाद वाले प्लांट में होता है स्कोडा का हेड़कवाटर भी औरंगाबाद में ही है ये प्लांट में सुपोब के साथ साथ स्कोडिया का भी प्रोडक्शन होता है चलिए अब जानते हैं कि स्कोडा सुपोब में यूज किया गया एंजीन और ट्रांसमिशन किसने डेवलप किया है 2021 की स्कोडा सुपोब में वाक्सवेगन का डेवलप किया हुआ TSI टेकनलोजी का 2 लीटर का पेट्रोल एंजीन है TSI का मतलब होता है टर्बो चार्ड स्ट्रेटिफाइड इंजेक्शन ये टेकनलोजी वाक्सवेगन ग्रूप की डेवलप की हुई टेकनलोजी है और ज्यादतर Volkswagen की सभी सबसिडिरीज में यही टेकनोलोजी यूज होती है और माइलेज की बात करें तो Superb में 15.1 kmpl का माइलेज क्लेम होता है ट्रांस्मिशन की बात करें तो Superb में 7-speed DSG जो Direct Shift Gearbox के नाम से जाना जाता है जिसमें Dual Clutch सिस्टम से gear change होते हैं यह gearbox भी Volkswagen Group का ही develop किया हुआ है अगर safety की बात करें तो Skoda Superb को Euro NCAP crash test में 2015 में टेस्ट किया गया था और जिसे 5-star safety rating भी मिला था जो आज की generation की Skoda Superb में भी बरकरार है Skoda के सभी product में 2019 के बाद केवल petrol engine option ही available है Skoda के सारे product में से diesel engine option को बंद कर दिया गया है Skoda ने अपनी website पर service calculator भी provide किया है जिससे आप ये जान सकते हैं कि आपकी car की कौन सी service के लिए आपको कितना amount पे करना पड़ेगा Volkswagen Group ने 2019 में अपनी 3 subsidiaries का merger announce किया और उसको नाम दिया Skoda Volkswagen India Private Limited merger के बाद Skoda और Volkswagen Group ने India 2.0 strategy announce की और इस 2.0 strategy के अंडर Skoda Volkswagen Group एक नया MQB A0 IN platform डेवलप किया है और future में इसी MQB A0 IN platform पर car develop होगी और इंडिया में launch होगी स्क्रीन पर आपको MQB का full form जर्मन में दिख रहा होगा अगर आप पढ़ सकते हैं तो पढ़ लीजिए वैसे इसका English में मतलब होता है modular transverse matrix We hope कि आपको Skoda और Superb की ये बाते जानकर अच्छा लगा होगा Cars की ऐसी ही कही अन कही और सुनी अन सुनी बातों को जानने के लिए Stay tuned to our channel knowledge and guidance and don't forget to press the bell icon for our latest notifications आप हमें Twitter, Facebook और Instagram पर भी follow कर सकते हैं